साथियों, पिछले लेक्चर में हमने एपीकल्चर के अंतर्गत हनी बी हनी बी क्या होती है, उसकी कितनी तरह की स्पीशीज़ होती हैं, हिंदुस्तान में कौन कौन सी स्पीशीज़ पाई जाती हैं और दूसरे देशों में कौन कौन सी स्पीशीज़ प्रमुख रूप से पाई जाती हैं, इसके अलावा उसके कौन कौन से स्ट्रेन्स होते हैं, उनमें क्या अंतर होता है, इस प्रकार की जानकारी पिछले लेक्चर में मैंने आपको दी थी। अब उससे आगे चलते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि हनी बी एक सामाजिक प्राणी है। कक्षा ग्यारह बारह संभवतः दसवीं में भी थोड़ा बहुत मधुमक्खी पालन या मधुमक्खी के विषय में आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो मधुमक्खी एक सामाजिक प्राणी है, ये ऐसा क्यों कहते हैं? सामाजिक प्राणी का मतलब है कि वो एक समूह में रहने वाला ऐसा जीव जिस समूह में जितने भी इंडिविजुअल्स हैं वो सभी एक दूसरे के साथ समन्वय स्थापित करके सामंजस्य सामंजस्य के साथ अपनी अपनी ड्यूटीज़ का निर्वहन करते हैं और एक दूसरे के लिए सहयोगी होते हैं। तो एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था जिसमें सबके काम भी बटे हुए हैं और काम के अनुसार ही उनकी शारीरिक संरचनाओं में भी थोड़ा थोड़ा सा भेद हमें देखने को मिलता है। तो ऐसी प्रकार की जो व्यवस्था है इसको सोशल ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, सामाजिक संगठन बोलते हैं। तो मधुमक्खी एक सामाजिक प्राणी है और इसका जो छत्ता है, मधु मधुमक्खी का छत्ता, उसमें भी यदि आप देखेंगे तो जो छत्ते में पाए जाने वाली मधुमक्खियाँ होती हैं उनके भी अंदर शारीरिक संरचना की दृष्टि से थोड़े थोड़े से अंतर, थोड़े थोड़े से भेद दिखाई देते हैं। तो ये जो भेद होते हैं उनकी शारीरिक संरचना में, तो इन भेद के आधार पर इनको तीन कास्ट्स में डिवाइड किया गया है। यानी मधुमक्खी जो कि स्पीशीज़ तो एक ही है, लेकिन उस स्पीशीज़ में तीन कास्ट पाई जाती हैं, जिनको हम जानते हैं नंबर एक वर्कर के नाम से, वर्कर, ड्रोन और क्वीन। ये तीन प्रकार के प्रभेद और कास्ट मधुमक्खी के छत्ते में हमें देखने को मिलते हैं। वर्कर्स क्या होते हैं? वर्कर्स यानी हिंदी में बोलेंगे श्रमिक। मधुमक्खी के छत्ते में जो श्रमिक मधुमक्खी होती है वह है बांझ मादा होती है, यानी स्टेराइल फीमेल होती है। स्टेराइल फीमेल मतलब वह अंडे देने में सक्षम नहीं होती, इसीलिए उसको स्टेराइल फीमेल कहते हैं।
दूसरे प्रकार की जो मधुमक्खी देखने को मिलती है छत्ते में, वो होते हैं ड्रोन्स। ड्रोन्स जो होते हैं वो फर्टाइल मेल होते हैं, जननक्षम नर होते हैं। इसी प्रकार तीसरे प्रकार की जो मधुमक्खी हमें छत्ते में देखने को मिलती है वो कहलाती है क्वीन, रानी मधुमक्खी। और ये जो मधुमक्खी होती है ये फर्टाइल फीमेल होती है, यानी जननक्षम मादा। ये अंडे देने में सक्षम होती है, जनन क्रिया के लिए सक्षम होती है। तो इस प्रकार से ये तीन कास्ट, तीन प्रभेद मधुमक्खी के छत्ते के अंदर रहते हैं। और ये तीनों प्रकार के जो प्रभेद हैं इनके अपने अपने अलग अलग कार्य हैं। एक दूसरे के सामंजस्य से अपनी अपनी ड्यूटीज़ को निभाते हुए ये एक सामाजिक संगठन को चलाते हैं। अब चूँकि एक ही स्पीशीज़ के अंदर हमें अलग अलग प्रकार की शारीरिक संरचनाएं दिखाई दे रही हैं, इसलिए इसको हम पॉलीमॉर्फिक स्पीशीज़ भी कहते हैं। ख़ासतौर से जो हम बात कर रहे हैं एपीकल्चर के अंतर्गत हिंदुस्तान में जो सबसे कॉमनली जो पाई जाने वाली मधुमक्खी है वो है एपिस इंडिका। तो एपिस इंडिका के छत्ते सामान्य रूप से भी हमें अपने आसपास दिखाई दे जाएंगे और लगभग पूरे देश में ही एपिस इंडिका देखने को मिलती है। और यही वो मधुमक्खी है जिसको हम आर्टिफिशियल कंडीशंस में एपीकल्चर के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो एपिस इंडिका है, इसके ये जो तीनों प्रभेद हैं, वर्कर, ड्रोन और क्वीन, ये इसके आधार पर हम इसको पॉलीमॉर्फिक स्पीशीज़ भी कह सकते हैं। अब आते हैं वर्कर बी के कुछ एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में कि इसकी बाहर की शारीरिक संरचना किस प्रकार की है। एक मधुमक्खी का जो छत्ता है एपिस इंडिका का, उस छत्ते में लगभग लगभग 40 से पचास हज़ार इंडिविजुअल्स पाए जाते हैं, यानी 40 से पचास हज़ार मधुमक्खियाँ एक सामान्य छत्ते में हमें देखने को मिलती हैं। और इस 40 से पचास हज़ार की संख्या में से 90% केवल वर्कर्स होते हैं, श्रमिक मधुमक्खियाँ होती हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि छत्ते के अंदर सबसे महत्वपूर्ण कास्ट यदि कोई है तो वो है वर्कर बी, श्रमिक मधुमक्खी। और यही वो कास्ट है जो इस छत्ते को पूरी तरीके से बनाने से लेकर, मेंटेनेंस से लेकर और अंत तक के सारे कार्य जितने भी इनके सामाजिक संगठन में जुड़े हुए होते हैं, उसमें अधिकांश कार्य श्रमिकों द्वारा ही किए जाते हैं।
अब चूँकि ज़्यादा काम का बोझ है, तरह तरह के काम कर किए जाते हैं इस कास्ट के द्वारा, उसी के अनुरूप इनके शरीर में भी बहुत प्रकार के मॉडिफिकेशंस हुए और वो अलग अलग काम में पाए जाने वाले अंग विकसित हो जाते हैं। और डिटेल में आपको आगे बताऊंगा। अभी फ़िलहाल के लिए एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी में आप समझें तो क्या क्या चीज़ देखने को मिलती है इसमें। आ, एक तो ये बात समझिए कि ये जो वर्कर बी है ये डिप्लॉयड होती है, द्विगुणित होती है, गुणसूत्र इसमें द्विगुणित संख्या में पाए जाते हैं। स्टेराइल फीमेल है, ये मैंने आपको बता ही दिया, डिप्लॉयड है और स्टेराइल फीमेल है। इसके अलावा यदि आकार की दृष्टि से देखें तो तीनों जो प्रभेद हैं, क्वीन है, ड्रोन्स हैं और वर्कर हैं, इनमें सबसे छोटा आकार यदि किसी मधुमक्खी का है तो वो वर्कर बी का है। यानी वर्कर बी जो होती है वो साइज़ में सबसे छोटी मक्खी होती है छत्ते के अंदर। चूँकि ये एक इंसेक्ट है, आर्थ्रोपोडा का जो क्लास इंसेक्टा है उसके अंतर्गत मधुमक्खी आती है। और इंसेक्ट्स की कुछ जो प्रमुख लक्षण होते हैं उनमें से एक लक्षण ये भी होता है कि इंसेक्ट्स का जो शरीर है तीन भागों में हम उसको विभाजित कर सकते हैं, सिर, वक्ष और धड़ या उदर, यानी हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। उसी प्रकार से मधुमक्खी का भी शरीर तीन भागों में विभक्त होता है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। इसका जो सिर होता है एक ट्रायंगुलर शेप में, एक तिकोने आकार का, का सिर होता है, जिसमें इसका एक सिरा नुकीला होता है और वो जो नुकीला सिरा होता है वहीं इसके माउथ पार्ट्स भी लगे होते हैं। माउथ पार्ट्स यानी मुखांग। मुखांग वो अंग जो कि भोजन ग्रहण करने में, भोजन को आ, पहले तो उसका इनटेक करना, फिर उसको यदि चबाना है, चूसना है, किस प्रकार से उस भोजन को हमको अंतःग्रहण करना है, उसके अनुरूप इसके शरीर में जो मुखांग पाए जाते हैं वो नुकीले सिरे की तरफ पाए जाते हैं। ऊपर का सिरा इसका थोड़ा सा चपटा और बड़ा होता है। मुखांग इंसेक्ट्स के अंदर कई प्रकार के पाए जाते हैं। वो निर्भर करता है कि वो किस प्रकार का भोजन ग्रहण करते हैं और किस विधि से करते हैं, है ना। अब जैसे ये है मधुमक्खी, तो इसको क्या करना होता है, ये मधुमक्खी फूलों के ऊपर जाके बैठती है, वनस्पति के ऊपर जाके बैठती है और वहाँ से आ, उनका जो रस होता है, नेक्टर जो होता है, उसको ये सक करती है, चूसती है। इसी प्रकार से जो फूलों के परागकण होते हैं, उन परागकण जो होते हैं उनको भी ये ग्रहण करती है और वो भी भोजन के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इस प्रकार उसी के अनुरूप इसके जो माउथ पार्ट्स होते हैं, मुखांग होते हैं, वो चूइंग और लैपिंग टाइप के कहलाते हैं।
थोरेक्स जो होती है इसकी, थोरेक्स वाला हिस्सा, वक्ष वाला हिस्सा, उस पर तीन जोड़ी टांगें पाई जाती हैं, थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स। और इसके साथ ही इसके शरीर में बहुत ही मजबूत और बहुत पावरफुल विंग्स यानी पंख पाए जाते हैं, क्योंकि ये जो श्रमिक मधुमक्खी होती है इसको बहुत सारे काम करने होते हैं। उन कामों में भोजन की खोज करना, उसके लिए खोज के लिए जाना, और फिर उसके बाद भोजन को इकट्ठा करके वापस लेके अपने छत्ते में आना, वहाँ स्टोर करना, और उसके बाद फिर जाना। तो लगातार लगातार अथक परिश्रम ये मधुमक्खी करती है। तो बहुत सारी फ़्लाइट इसको लेनी पड़ती हैं, कई बार इसको उड़ना पड़ता है, इसलिए इसके पंख जो होते हैं वो बहुत मजबूत होते हैं और ताकतवर होते हैं। ऐसे ही इसका जो उदर खंड है, उदर खंड छः भागों में विभक्त होता है, यानी इसके उदर को हम जिसमें खंड अलग अलग जैसे देखने को मिलते हैं, तो ती छः आपको छः विजिबल सेगमेंट्स, ऐसे सेगमेंट्स दिखाई दे जाएंगे। ऐसे छः सेगमेंट्स में इसके उदर खंड को हम बांट सकते हैं, छः खंड में बटा हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा उसके अंदर वैक्स ग्लैंड्स पाई जाती हैं, जो कि छोटे छोटे छिद्रों के माध्यम से उदर खंड में बाहर की तरफ खुलती हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि जो मधुमक्खी है इसको हम सब सामान्य रूप से ये जानते हैं कि हम इस इससे शहद प्राप्त करते हैं और उस शहद के लिए ही हम इसको कल्चर करते हैं, इसका इसको पालतू बनाते हैं और इसका आर्टिफिशियल कंडीशंस में इसको पाल के और इसके माध्यम से शहद को प्राप्त करते हैं। लेकिन इतना ही नहीं है, मधुमक्खी बहुत अच्छी क्वालिटी का मोम का उत्पादन भी करती है, वैक्स का उत्पादन भी करती है। इसके शरीर में वैक्स ग्लैंड्स पाई जाती हैं और वो लगातार वैक्स का सीक्रेशन करती रहती हैं। वैक्स को जो सीक्रेट करती हैं तो इसके एब्डोमेन वाले हिस्से में वैक्स सीक्रेट होके एब्डोमेन के ऊपर ही चिपकता रहता है और फिर ये अपने उपांगों के द्वारा उसको खुरच खुरच के और मुंह में लेके मैस्टिकेट करके चबा के और वापस उगल के उसका अपने छत्ता निर्माण आदि में उपयोग में लाती है। तो मधुमक्खी का जो वैक्स होता है वो भी मनुष्य के लिए उपयोगी है। वो उसको बहुत सारे कामों में लेता है, जैसे सौंदर्य प्रसाधन बनते हैं, कॉस्मेटिक मटेरियल जो होता है उसमें इसका उपयोग किया जाता है। लिपस्टिक वगैरह ये बनाते हैं कंपनीज, तो उसमें भी ये बीज वैक्स, मधुमक्खी का वैक्स यूज़ किया जाता है। कई सारी दवाइयों में भी इसका उपयोग होता है। इस प्रकार से ये प्रमुख रूप से दो उत्पाद शहद और वैक्स हमें प्रदान करती है।
अब ये जो वर्कर बी है, श्रमिक मधुमक्खी है, इस श्रमिक मधुमक्खी में जैसे मैंने आपको सामान्य तौर पे इसकी शारीरिक संरचना बाहर से देखने वाली संरचना, इसको एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी कहते हैं, वो आपको मैंने बताई। अब इसके कुछ अडेप्टेशंस समझिए। अडेप्टेशंस मतलब अनुकूलन, यानी जैसे पहले मैंने आपको बताया कि शरीर में आ, आप इस शरीर से किस प्रकार का कार्य लेते हैं, तो शरीर में पाए जाने वाले अंगों से किस प्रकार का कार्य लेते हैं, आपकी जो जीवन चक्र है, आपका लाइफ साइकिल है, उस लाइफ साइकिल में किस किस तरह के कार्य आप संपादित करते हैं, उसके हिसाब से, उसके अनुसार आपके शरीर के अंदर कुछ नए अंगों का विकास होता है और कुछ अनुपयोगी जो अंग होते हैं वो धीरे धीरे करके समाप्त हो जाते हैं। जैसे अपन खुद भी आपने पढ़ा होगा, आदिम युग में मनुष्य जो था वो चौपाया था, बिल्कुल जैसे अभी गाय भैंस चारों पैरों पे चलती हैं, जैसे हम भी चला करते थे, पूंछ पाई जाती थी शरीर पर, पूरे बहुत सारे शरीर पर बहुत सारे बाल पाए जाते थे, आदि आदि, ऐसे बहुत सारी चीज़ें पाई जाती थी। फिर हमने धीरे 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 करके सीधे खड़े होना शुरू कर दिया और हमारे आगे वाले जो पे टांगें थी वो हाथों में कन्वर्ट हो गई, बाल समाप्त हो गए, उनकी कोई उपयोगिता नहीं रही। तो जैसे जैसे पूंछ की कोई उपयोगिता नहीं रही वो समाप्त हो गई। तो ऐसे लाखों वर्षों में, हज़ारों वर्षों में जो अनुपयोगी अंग होते हैं, जिनका कोई उपयोग नहीं होता, वो धीरे धीरे समाप्त हो जाते हैं और जिन कार्यों की आवश्यकता पड़ती है उसके अनुरूप नए नए अंगों का विकास होता है, या जो अंग हैं हमारे पास पहले से उपलब्ध हैं उनके अंदर उस प्रकार के अनुकूलन होते चले जाते हैं, अडेप्टेशंस होते चले जाते हैं। तो वही स्थिति मधुमक्खी के साथ भी है। तो मधुमक्खी का जो श्रमिक है, वर्कर है, वो जिस प्रकार के कार्य करता है उस प्रकार के अंग उसके शरीर में विकसित हो चुके हैं, उस प्रकार के अंग वर्कर बी के अंदर पाए जाते हैं। For for example branched hairs, शाखित बाल, मतलब ऐसे बाल इसके शरीर में पाए जाते हैं जो आगे जाके उनमें शाखाएँ होती हैं, दो शाखाएँ तीन शाखाओं में बढ़ जाते हैं। तो ऐसे करके इसके शरीर के ऊपर जो पाए जाने वाले बाल हैं वो शाखा युक्त होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं। अब इसका क्या उपयोग है? इसका उपयोग ये है कि जब ये मधुमक्खी जाके किसी फूल में बैठती है और उसका पराग, उसका जो रस है उसको ये नेक्टर को चूसती है, उसी समय इसके इस, इन बालों में परागकण चिपक जाते हैं। तो वो जो परागकण जो इसको इकट्ठे करने की आवश्यकता थी वो अपने आप ही इसके शरीर के बालों में उलझ जाते हैं और उसमें चिपक जाते हैं। तो एक तरह से परागकण पॉलन ग्रेन्स को कलेक्शन का काम इसके बालों के द्वारा कर लिया जाता है। फिर इसके जो आगे वाले फोर लेग्स होते हैं, सबसे आगे पाए जाने वाले टांगें जो होती हैं, उस पर एंटीना क्लीनर्स पाए जाते हैं।
मधुमक्खी की जो एंटीना पाया जाता है, बहुत सारे इंसेक्ट्स में एंटीना पाया जाता है, तो उसकी सफाई करने के लिए उसके अंदर अगले वाले पैरों में कुछ इस प्रकार की संरचनाएँ पाई जाती हैं जो एंटीना को साफ़ करती रहती हैं। वही एंटीना क्लीनर्स क्या करते हैं, वही इसके ये परागकण जो होते हैं इनको भी इकट्ठा करने में मदद करते हैं। इसी प्रकार से इसके जो सभी जितने भी पैर हैं उन सब पैरों में छोटे-छोटे ब्रश भी पाए जाते हैं। ये ब्रश भी एक तरीके से इसकी बॉडी को पूरी तरीके से झाड़ के और परागकण आदि को एक जगह इकट्ठा करने का काम करते हैं। इसके जो पिछले वाले पैर हैं, हाइंड लेग्स, उनके ऊपर पॉलन कॉम्ब पाए जाते हैं, छोटे-छोटे सी कंघियाँ, जैसे कंघा होता है जिससे हम अपने बाल बनाते हैं, उसी प्रकार के छोटे-छोटे कंघे इसके हाइंड लेग्स में पाए जाते हैं। और वो कंघे कैसे, जैसे कि इसके शरीर पर जो बाल हैं उन बालों को एक बार कंघी किया, कंघी किया तो उसके साथ ही जितने भी परागकण हैं, पॉलन ग्रेन्स हैं, वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं। और वो सारे इकट्ठे कर किए किस में जाएंगे, अब अब सोचो, जैसे मान लो पॉलन ग्रेन्स तो चिपक गए शरीर के ऊपर, कंघी करके इकट्ठे भी कर लिए, लेकिन हमारे पास कोई डिब्बा है क्या, हमारे पास कोई थैला है जिसमें भर के ले जाएं? लेकिन मधुमक्खी के पास है, मधुमक्खी के पास है। इसके हाइंड लेग्स जो होते हैं उसकी आउटर सरफेस पर छोटी-छोटी टोकरियां पाई जाती हैं जिनको बोलते हैं पॉलन बास्केट। तो ये छोटी-छोटी पॉलन बास्केट जो पाई जाती हैं, ये पॉलन ग्रेन्स जितने भी इसके शरीर पर चिपकते हैं उन सबको पॉलन कॉम, पॉलन ब्रशेस की मदद से इकट्ठा करके और उस पॉलन बास्केट में डाल दिया जाता है, जिसको जब ये अपने छत्ते पर लौट के आती है वहाँ आकर स्टोरेज चैम्बर्स में वापस से खाली कर लिया जाता है। इनको खा लिया जाता है, चबाए चबाया जाता है और उसके बाद इनको डाइजेस्ट किया जाता है। उसके बाद जब उगला जाता है तो उसको नए प्रकार का आ, उसमें उसका केमिकल फॉर्मेशन बनता है जिसको अपन शहद बोलते हैं। वो अलग विषय है, बाद में उसको और इलेबोरेट करेंगे। फ़िलहाल तो ये समझिए कि जो एडेप्टेशंस इसके अंगों में है वो इस प्रकार का है कि जो काम इसको करने हैं उस प्रकार के अंग भी इसके शरीर में विकसित हो चुके हैं। यही अनुकूलन कहलाता है। और एक और चीज़ बहुत महत्वपूर्ण इसके शरीर में पाई जाती है, वो कहलाती है स्टिंग। ये जो स्टिंग होती है ये एक प्रकार का डंक होता है। कहते हैं ना मधुमक्खी के छत्ते पे किसी ने कंकड़ मार दिया और मधुमक्खी नाराज़ होकर और क्रोधित होकर जब भागती है तो वो लोगों के ऊपर अटैक करती है। अटैक करती है तो बहुतों को डंक मारती है। अब वो जो डंक मारती है तो सामान्य रूप से आप सोचते हो कि डंक मुंह की तरफ पाया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके शरीर में डंक इसके पीछे सबसे अंतिम उदर खंड के में स्थित होता है, उसको स्टिंग बोलते हैं। और वो जो स्टिंग है इसका ये मॉडिफाइड ओविपोजिटर है, क्योंकि ये जो मधुमक्खियाँ हैं स्टेराइल फीमेल है, तो अंडे देने का काम तो करती नहीं है, लेकिन इनका ओवी ओविपोजिटर इनके शरीर में पाया जाता है, वही मॉडिफाई होकर स्टिंग के रूप में कन्वर्ट हो गया है और वो एक डंक जैसी फॉर्मेशन बन गई है। तो जैसे ये अभी गुस्सा होती है, नाराज़ होती है, तो ये अपने बचाव के लिए बेसिकली जब दूसरे को डंक मारती है तो उसमें एक नीडल जैसी संरचना उसके शरीर में जाती है और एक फॉर्मिक एसिड है वो उसकी बॉडी के अंदर इंजेक्ट करती है ताकि उससे कुछ खुजली, इरिटेशन, हल्का दर्द जैसा महसूस होता है। तो अपनी सुरक्षा के लिए इसके शरीर के अंदर स्टिंग नाम का, दंश कोशिका बोलते हैं इसको, आ, स्टिंग नाम का एपरेटस इसके शरीर में पाया जाता है। अब आते हैं रानी मक्खी के ऊपर, क्वीन के ऊपर। क्वीन जो होती है उसकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी किस प्रकार की होती है, बाह्य संरचना किस प्रकार की होती है। तो ये जो क्वीन होती है इसके शरीर में सबसे ज़्यादा अगर कोई विकसित चीज़ है तो वह है ओवरीज। जो ओवरीज हैं, अंडाशय है, वो इसके अंदर बहुत विकसित होता है क्योंकि इसको अपने पूरे जीवन काल में बहुत सारे अंडे ले करने होते हैं, अंडे देने होते हैं। तो ये एक फर्टाइल फीमेल होती है और इस छत्ते के अंदर अकेली ये फीमेल्स के नाम पे अकेली फर्टाइल फीमेल होती है और इसकी ओवरीज बहुत ज़्यादा डेवलप्ड होती हैं। सामान्य रूप से इसका साइज़ देखें, आकार देखें तो छत्ते में सबसे बड़ा आकार क्वीन का ही होता है। इसको आप अलग से पहचान भी सकते हैं इसके आकार के, और एक लंबी सी एब्डोमेन पाई जाती है, उसके आधार पर आप इसको पहचान सकते हैं। तो ये करीब पंद्रह से बीस मिलीमीटर इसका साइज़ होता है। तो छत्ते में सबसे बड़ा आकार क्वीन का होता है लंबाई के हिसाब से। छोटे-छोटे इसके पैर होते हैं, विंग्स भी थोड़े छोटे होते हैं, लेकिन होते बहुत मजबूत हैं क्योंकि ये भी फ्लाइट करती है अपने लाइफ में। एक बार इसको भी उड़ना होता है तो उसके लिए बहुत मजबूत पंखों की आवश्यकता होती है। तो मजबूत पंख होते हैं लेकिन छोटे होते हैं, ऐसे पैर भी छोटे होते हैं क्योंकि इसको कहीं छत्ते से बाहर जाना नहीं होता। माउथ पार्ट्स जो होते हैं वो भी बहुत छोटे होते हैं, स्टिंग भी छोटी होती है। और स्टिंग के बारे में खासियत इसकी यह है कि ये जो स्टिंग है, स्टिंग रिपीटेडली कर सकती है। जैसे श्रमिक है, श्रमिक ने एक बार डंक मार दिया किसी को तो उसके बाद श्रमिक की मृत्यु हो जाती है। जब भी मधुमक्खी हमारे ऊपर अटैक करती है और हमको डंक मारती है तो आप मानिए आपको तो खुजली होकर रह जाएगी या हल्का फुल्का दर्द होगा, लेकिन मधुमक्खी का जीवन खत्म हो जाएगा क्योंकि जितने फोर्स के साथ वो स्टिंग एपरेटस बाहर की तरफ निकलता है तो अमूमन उसके साथ ही उसकी एलिमेंट्री कैनाल भी निकल के थोड़ी बाहर आती है और उसके कारण से उसकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन क्वीन के केस में ऐसा नहीं है, वो इस स्टिंग का इस्तेमाल बार-बार कर सकती है, लेकिन वो किसी भी दूसरे प्रभेद के विरुद्ध इसका इस्तेमाल कभी नहीं करती। केवल यदि कोई दूसरी रानी है जिसके साथ उसका सामना हो जाए तो उसके विरुद्ध वो अपनी स्टिंग का उपयोग करती है। तो ये कुछ एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी क्वीन के बारे में आ, हुई। इसकी जो क्वीन की विशेषता सबसे बड़ी ये है कि ये बहुत बड़ी मात्रा में अंडे देती है, इसलिए इसके शरीर में उसी प्रकार के एडेप्टेशंस हुए, यानी इसका एब्डोमेन का पोर्शन लंबा हो गया, बड़ा हो गया और ओवरीज बहुत ज़्यादा डेवलप हो गई, क्योंकि छत्ते के अंदर एकमात्र यही प्राणी है जो जनन की क्रिया जिसके माध्यम से संपन्न होती है। अब आते हैं ड्रोन्स के ऊपर। ड्रोन्स जो हैं ये तीसरा प्रभेद है छत्ते के अंदर, और ये हैप्लो हैप्लॉइड फर्टाइल मेल्स होते हैं। ये अगुणित होते हैं, इनमें गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है। पार्थेनोजेनेटिकली पार्थेनोजेनेटिकली इनका विकास होता है और ये फर्टाइल मेल होते हैं। अब साइज़ की दृष्टि से यदि देखें तो वर्कर और क्वीन के बीच में लगभग इनका साइज़ होता है। ये दोनों के बीच में मध्यम आकार के होते हैं। बॉडी इनकी मजबूत और स्टाउट स्टाउट होती है काफ़ी, और चौड़े दिखाई देते हैं कुछ अपेक्षाकृत यदि हम तुलना करेंगे ख़ास तौर से वर्कर्स से। और इनकी आँखें बहुत बड़ी होती हैं, आप आइडेंटिफाई कर सकते हो इनकी आँखों से कि अपेक्षाकृत इनकी आँखें लार्जर होती हैं, बड़ी होती हैं। इनके अंदर किसी भी प्रकार की ना तो कोई वैक्स ग्लैंड पाई जाती है, ना पॉलन कलेक्टिंग एपरेटस पाए जाते हैं, ना स्टिंग पाई जाती है। जितने भी एडेप्टेशंस जितने भी एडेप्टेशंस जो वर्कर के अंदर हुए थे वो ऐसा कुछ भी इनके अंदर नहीं पाया जाता। क्यों? क्यों नहीं पाया जाता? क्योंकि इनको कोई काम ही नहीं करना होता, ये केवल खाते हैं और एक बार क्वीन को फर्टिलाइज करने का कार्य करते हैं। तो ये कुछ चीज़ें, कुछ ऐसी बातें जो हनी बी के बारे में महत्वपूर्ण हैं, वो ख़ास तौर से एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी आदि इत्यादि के विषय में, एडेप्टेशंस के विषय में मैंने आपको बताई। शेष चीज़ें अगले लेक्चर में आपके साथ शेयर करेंगे। Thank you.